बतादें कि बिहार के नवादा लोगसबा सीट से बड़ी खबर है नवादा लोगसबा सीट से गुंजन सिंग ने मजबूत किया एक बार फिर से अपना दावा वाइरल लड़के ने आखिर क्या गित गाया है गुंजन सिंग के बारे में सुनकर आपको काथ बतादें कि नवादा से एक वाइरल एक पोस्ट हो रहा है लड़के का गीत काफी वाइरल हो रहा है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये जो लड़का है ये गुंजन सिंग का काफी बहुत परसंसक है और अपने आपको गुंजन सिंग का चेला बताता है और उस नाम है लड़का सिंग का अपने आपको गुंजन सिंग का चेला बताता है और उस नाम है सरोज सरगम जिन्होंने गुंजन सिंग के बारे में बहुत अच्छा एक गित गाया जो काफी ज़्यादा वैरल हो रहा है इनके बारे में कहा जा रहा है कि नावादा सीट से वहां की जनता चाह रही है कि सिर्फ गुंजन सिंग को टिकट मिले है और गुंजन सिंग हाला कि पहले से भी खबर आ रही है कि गुंजन सिंग लोजपा के पहले से संपर्क में है लोगजनसक्ति पार्टि आमबिलास के जिकट मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी लेकिन लोगों का कहना है और जनता की मांग है कि गुंजन सिंग जो की मगही स्टार के रूप में जाने जाते हैं और बिहार में काफी अच्छे और बहुती प्रतिश्चित गायकों में से एक उनका नाम बड़ी ही अदव से लिया जात सरस्थी के आशिरवात से मैंने बहुत सारा पैसा कमाया है और मुझे राजनीती से पैसा कमाने का कोई सोख नहीं है नहीं मेरे पास कोई कमी है मैं यह चाहता हूँ कि राजनीती में आगर लोगों की सेवा कर सकूँ क्योंकि मैं यह मानता हूँ कि लोगों की सेवा करना सब तो कि काफी वाइरल हो रहा है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं कि आखिरकार सोनो सरगम ने इस गीत को कैसे गाया है आप ध्यान से देखिए तक करों बातों में नई खे याई हाजी भाव जी लेए के नोटवाजी हमनी सब क्या हाखाई जी चाचा एके गोयार माना मा बने जैतना बादा के भीदारा लक मामा हमनी सब क्या हाखाई जी भाव जी भाव जी गोयार माना मा बने जैतना बादा के भीदारा लक मामा आजी चाट पोट के सब खागेल खुन चाची बाहर के नेता वाजी आजी चाट पोट के सब चल गेल खाची बाहर के नेता वाजी ताया पना घरे के संसत बाना दाना हाखुन ने बादा के नेता वाजी ताया पना घरे के भेटा के देहुन जी ताई हाखुन घरे के भेट वाजी